जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 2.5 का क्वेश्चन वन। इसमें हमें जो ब्रैकेट में संख्याएं दी गई हैं उसमें हमें बोला गया है कि नित्यसम का प्रयोग करके, सूत्र का प्रयोग करके गुणाकार करना है, ठीक है। तो ये देखिए, इसको हम बोलेंगे x plus ए और x plus B, ठीक है। तो ये हमारा a है और ये हमारा b है। इसके लिए जो सूत्र होता है वो आपको याद करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में a plus b x plus a b, okay. तो यहाँ पे a हमारा फोर है और b हमारा दस है, तो एक्स स्क्वायर यानी कि x का वर्ग प्लस का प्लस a क्या है फोर, तो a की जगह लिख देंगे फोर और b क्या है टेन, तो b की जगह लिख देंगे टेन, ओके, और x की जगह x plus A B यानी कि ये दोनों गुणा हो रहे हैं, ठीक है। तो चार गुणा दस, ओके। तो अब इसको हम सॉल्व कर देंगे, एक्स स्क्वायर प्लस का प्लस दस और चार चौदह, चौदह एक्स, चार धाम चालीस, ठीक है। पहला क्वेश्चन खत्म, चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। इसमें देखिए हमें दिया गया है x प्लस एट ब्रैकेट में और x minus ten, तो यहाँ हमारा a है आठ और b है माइनस दस, ठीक है। तो माइनस को देख के आपको डरना नहीं है, हम इसे इजीली सॉल्व करेंगे। वही नित्य सम है, x square plus a plus b, तो क्योंकि यहाँ माइनस का टेन है इसलिए माइनस टेन, और यहाँ x plus a b, okay, plus a b यानी कि दोनों के हो रहे हैं गुणा, ठीक है। अब इसे हम सॉल्व कर देंगे, एक्स स्क्वायर दस में से आठ गया तो माइनस टू और ये एक्स का एक्स, ठीक है, प्लस माइनस माइनस आठ धाम अस्सी, और यहाँ x square plus minus minus two x और ये हो जाएगा माइनस एटी। करते हैं तीसरा क्वेश्चन। इसमें देखिए वही है, तीन एक्स प्लस फोर ब्रैकेट में तीन एक्स माइनस फाइव, ठीक है। तो ए एक्स स्क्वायर यानी कि इसका वर्ग तीन एक्स का प्लस ए प्लस बी, तो ए क्या है इसमें फोर और बी है माइनस फाइव, तो ए प्लस बी, अब प्लस तो नहीं हो रहा लेकिन यहाँ माइनस है, और एक्स, तो एक्स में हमें संख्या दी गई है तीन x, okay, plus a b, तो ए फोर है और बी हमारा माइनस फाइव है, दोनों गुणा पाँच चौक बीस और ये प्लस माइनस माइनस, ओके। आगे तीन का वर्ग नौ, तो इसलिए ये नौ एक्स स्क्वायर, ठीक है। पाँच में से चार गया तो माइनस वन और ये थ्री एक्स और ये minus twenty, nine x square plus minus minus तीन एकम तीन एक्स और माइनस ट्वेंटी, ओके। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन फोर। इसमें हमें दिया गया है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो A plus B A minus B का फार्मूला होता है A square minus B square, okay. जब सेम ही नंबर हो लेकिन निशान बस अलग अलग हो गए तो हमारा फार्मूला बनता है A square minus B square, ठीक है। तो ए स्क्वायर यानी कि ए है हमारा वाई का वर्ग और बी है तीन बटे दो, तो ए स्क्वायर यानी कि ये पूरा ए है, ठीक है। तो ए स्क्वायर यानी कि वाई के वर्ग का वर्ग माइनस बी स्क्वायर, तो तीन बटे दो का वर्ग हो जाएगा, ठीक है। तो दो दूनी चार, क्योंकि वाई के वर्ग का वर्ग हुआ है, इसको हमने ए माना हुआ है, ठीक है। दो दूनी चार माइनस तीन का वर्ग नौ और दो का वर्ग चार, तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अगला है क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें भी देखिए सेम ही संख्याएं हैं, बस यहाँ निशान बदल गए हैं, तो ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी का फार्मूला ये होता है A square minus B square. तो ए है इसमें तीन और बी है टू एक्स, तो ए स्क्वायर यानी कि तीन का वर्ग और बी स्क्वायर यानी कि दो एक्स का वर्ग, तो तीन का वर्ग नौ माइनस दो का वर्ग चार, तो दो का वर्ग चार और एक्स का वर्ग आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से यहाँ क्वेश्चन खत्म होता है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।